Hey guys welcome back to my another new video. आप सबका स्वागत है मेरे न्यू वीडियो पर। तो आज हम बात करेंगे क्या होगा NXT WEEK के लिए nifty BANKNIFTY। शुरू करने से पहले बता दूं कि कई सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जिसके डेली चार्ट्स बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं और कुछ स्टॉक्स ऐसे जिसके वीकली चार्ट भी ख़राब हो गए, लेकिन जो मेन इंडेक्स है वो यहाँ पे आज ट्विस्ट कर रही है। क्यों? क्योंकि डेली चार्ट तो गलत हो चुके हैं, मतलब नेगेटिव हो चुके हैं, लेकिन क्या वीकली चार्ट हुए हैं? चलो आते देखते हैं आज। तो गाइस सबसे पहले हम देख रहे हैं NIFTY का डेली चार्ट और उसमें हम सबसे पहले देखेंगे NXT WEEK के लिए उसका सपोर्ट और रेजिस्टेंस। सपोर्ट हमें मिलेगा गाइस अठारह हज़ार चार सौ पचास, अठारह हज़ार दो सौ पचास और सत्रह हज़ार आठ सौ पचास पे। रेजिस्टेंस हमें मिलेगा गाइस अठारह हज़ार सात सौ, अठारह हज़ार नौ सौ और उन्नीस हज़ार पे। ठीक है, हम इनको हटा देते हैं और आ जाते हैं मेन मेन चीज़ पे। तो सबसे पहले जिनको नहीं पता मैं बता दूं कि यहाँ पे जो ट्रेंड चल रहा है वो अभी अप ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो चीज़ हुई है आ, पिछले जो वीक में, उसके हिसाब से ये नेगेटिव हो चुका है डेली चार्ट। तो डेली चार्ट नेगेटिव होने का सिर्फ सिंपल रीज़न ये है कि यहाँ पे और हमें करेक्शन दिखेगा। अब दूसरी चीज़, हमारी जो एमएसीडी है, ठीक है, इसको मैं बड़ा कर देता हूँ। हाँ, अब आप जैसे देख सकते हो एमएसीडी भी यहाँ पे इंडिकेट कर रही है नेगेटिव और वॉल्यूम के हिसाब से भी नेगेटिव, ठीक है। अब आ जाते हैं हम हमारे आरएसआई पे। आरएसआई अगर यहाँ पे देखो तो आपको दिखेगा आरएसआई चल रही नीचे की ओर। और यहाँ पे एक दिक्कत ये है कि हमारी जो न्यूट्रल लाइन है 50 की, ये वहाँ तक अभी तक नहीं है। मतलब जब तक न्यूट्रल लाइन के पास नहीं आएगी तब तक के लिए ये डाउन ट्रेंड ही दिखेगा। जब तक न्यूट्रल लाइन के पास नहीं आएगी, उसको छुएगी नहीं, वहाँ पर नहीं आएगी, तब तक के लिए हम डाउन ट्रेंड ही समझेंगे कि वो टेक्निकल रीत है। तो अभी टेक्निकली नीचे चल रही है आरएसआई और इंडिकेशन वही दे रही है नीचे के लिए। तो ओवरऑल डेली चार्ट पूरा ख़राब है, हर जगह पे हमें नीचे की ओर। लेकिन बता दूं कि ये जो कैंडल्स बने हैं यहाँ पे वो करेक्शन के कैंडल्स है, ना कि मंदी के या फिर डाउन ट्रेंड के। ट्रेंड अभी भी ऊपर की ओर चल रहा है, जैसे मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ करके दिखाया, तो ट्रेंड ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन बस करेक्शन शुरू हुआ है। करेक्शन हमें अब वीकली चार्ट में देखेंगे कि कहाँ तक दिखेगा, ठीक है। अब आ जाते हैं वीकली चार्ट पे। सबसे पहले ये सब हटा देता हूँ, ओके। अब यहाँ पे कुछ अच्छी चीज़ें, कुछ बुरी चीज़ें। सबसे पहले अच्छी चीज़ें बता देता हूँ कि सबसे पहले जो नीचे से ये ट्रेंड चल रहा है वो पॉजिटिव ट्रेंड चल रहा है और काफ़ी हद तक अभी भी बरकरार है। दूसरा, वीकली बेसिस पे जो हमारा डेली चार्ट है, यहाँ पे दो कैंडल बनाया वो ब्रेक नहीं हुआ, मतलब कि जो पिछले वीक का उसने लो था अठारह हज़ार चार सौ पैंसठ के करीब, वो उसने ब्रेक नहीं किया, उसके नीचे क्लोज नहीं दिया, इसलिए अभी भी ये ऊपर की ओर है। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है NXT WEEK की अगर NXT WEEK अठारह हज़ार चार सौ पचास के नीचे अगर क्लोज आ रहा है तो वीकली बेसिस पे वो आ, हमारा जो चार्ट है वो नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन ट्रेंड अप चल रहा है तो नेगेटिव होगा, वो करेक्शन के लिए होगा। तो यही चल आ, मान के चलिए कि जब तक अठारह हज़ार चार सौ पचास के नीचे क्लोज नहीं आता तब तक के लिए करेक्शन नहीं है, मंदी नहीं है, ठीक है। सॉरी करेक्शन तो है, मंदी नहीं है, सॉरी डाउन ट्रेंड नहीं है। ओके, तो अभी ओवरऑल हमें दिख रहा है कि डेली चार्ट यहाँ पे नेगेटिव नहीं हुआ है, सॉरी वीकली चार्ट हमारा नेगेटिव नहीं हुआ है NIFTY में। दूसरा हमारी एमएसीडी है वीकली चार्ट की, अगर इसको जूम करके बताऊं मैं तो आपको दिखेगा कि अभी भी लगातार ऊपर की ओर हमें इंडिकेशन दे रही है और काफ़ी अच्छे खासे डार्क ग्रीन सर्कल्स बना रही है। तो लेकिन मैं यहाँ पे बस इतना कहना चाहूँगा कि ये जो अगर आपको दिखा है पूरे वीक में तो वो प्रॉफिट बुकिंग दिखा है, और जिस हिसाब से उसने प्रॉफिट बुकिंग किया है तो लगता है कि NXT WEEK स्टार्टिंग के एक दो दिन, मतलब कि मंडे और ट्यूसडे के दिन भी शायद प्रॉफिट बुकिंग दिखेगा, तो शायद गिरावट देखने को मिलेगी। तो ये है। और आरएसआई की बात करें हम वीकली बेसिस पे, आ, इसको जूम कर देते हैं। हाँ, अगर आप यहाँ पे देखो आरएसआई तो आपको दिखेगा कि अभी नीचे से जो ऊपर जा रही है यहाँ पे, तो वो बड़ा धीरे धीरे ऊपर जा रही है, लेकिन उसने उसका जो सेवेंटी का लाइन है यहाँ पे वो अभी क्रॉस नहीं किया, मतलब ऊपर जाने के लिए और जगह है इसके पास। तो ओवरऑल काफ़ी पॉजिटिव है। तो ओवरऑल वीकली बेसिस पे काफ़ी सही चल रहा है NIFTY का चार्ट, और इंडिकेशन यही है कि और अच्छा रहेगा अभी भी NXT WEEK. तो जो भी आपको यहाँ पे दिखा है वो मुझे लग रहा है, मेरा पर्सनल व्यू है कि वो एक ट्रैप है जहाँ पे लोगों को डराया और धमकाया जा रहा है कि भाई अब निकल लो, मंदी आ रही है, वरना फंस जाओगे। तो ये ट्रैप है लोगों को एग्जिट करवाने का, जिससे लोग, मतलब जो बड़े लोग हैं जो काफ़ी ज़्यादा हैवी क्वांटिटी में बाय करते हैं, उनको थोड़ा अच्छे में, मतलब नीचे प्राइस पे, समझ रहे हो, डिस्काउंट में मतलब ख़रीदने का मौका मिले। तो बस मैं इतना कहूँगा, घबराने की डरने की बात नहीं है, वीकली बेसिस पे अच्छा है। और जैसे मैंने बोला पिछले वीक भी बोला था कि अठारह हज़ार पाँच सौ के नीचे क्लोज नहीं आता तब तक के लिए मंदी का चार्ट नहीं है, और उसके नीचे आया भी नहीं है। लेकिन अभी मैं कंफर्म कह रहा हूँ आपको, जब तक अठारह हज़ार चार सौ पचास के नीचे ट्रेड नहीं करता, मतलब उसके नीचे क्लोज नहीं आता, मंदी नहीं है, डाउन ट्रेंड नहीं है। हाँ, करेक्शन आ सकता है बिल्कुल, क्योंकि आप अगर देखो डेली चार्ट में तो भाई वो ओवर बाउट भी हो चुकी है, थोड़ा सा करेक्शन होना लाजमी है। तो मैं बस इतना कहूँगा, घबराइएगा मत।
जिनको बाय करना है, जिनको मौका नहीं मिला, वो अठारह चार सौ पचास के नीचे एक बार रिस्क लेके बाय कर सकते हैं। और जिनको मौका मिला है और जो लोग रिस्क ले सकते हैं वो हर गिरावट पे बाय कर सकते हैं। लेकिन जैसे मैंने बोला, लाइन टूटे निकल जाना, क्योंकि अठारह चार सौ पचास अगर उसके नीचे क्लोज आया तो एटलीस्ट 200 से 500 पॉइंट का एक बड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए ऊपर के लेवल जैसे मैंने बोला, अभी मैंने बोला है अठारह सात सौ का है और नीचे के लिए अठारह पाँच सौ से थोड़ा हमने नीचे लिया है अठारह चार सौ पचास में, वहीं पे हमारा एक सपोर्ट बन रहा है। तो ये दो याद रखना अप और डाउन के लिए। अब आते हैं BANKNIFTY पे। तो गाइस अभी हम देख रहे हैं BANKNIFTY का डेली चार्ट, उसमें हम सबसे पहले देखेंगे NXT WEEK के लिए उसका सपोर्ट। रेसिस्टेंस नहीं लेंगे क्योंकि रेसिस्टेंस मुझे लगता है कोई नहीं है, कॉल पुट के हिसाब से हो सकते हैं आपको लगे, लेकिन टेक्निकली मुझे नहीं दिख रहा है, तो इसीलिए मैं रेसिस्टेंस नहीं ले रहा हूँ BANKNIFTY में। तो सपोर्ट हमें गाइस सबसे पहले मिलेगा तिरालीस हज़ार सात सौ, फिर तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास और फिर बयालीस हज़ार छः सौ। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली है और ये लाइन हमें दिखा रहा है अप ट्रेंड के लिए, मतलब कि हमारा जो ट्रेंड चल रहा है अप ट्रेंड है। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ी सी BANKNIFTY में दिक्कत आ गई है क्योंकि जो हमारा लाइन जा रहा है उसके करीब आ गया है। तो अभी जो मैंने लेवल्स दिए तिरालीस हज़ार सात सौ, वो गांठ बांध के पकड़ के चलना, उसके नीचे अगर क्लोज आ रहा है तो समझ लेना कम से कम हमें हज़ार पॉइंट का एक मुंह देखने को मिलेगा नीचे की ओर, और हो सकता है शायद बड़ा भी मुंह देखने को मिले पूरे वीक में। लेकिन मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि ओवरऑल यहाँ पे डेली चार्ट जो हुआ है हमारा वो नेगेटिव हो चुका है, करेक्शन दिखा रहा है। तो ये जो कैंडल्स बने उस हिसाब से नेगेटिव हो चुका है। लेकिन हम वीकली चार्ट में बात करेंगे कि और क्या है इसमें डिफरेंस। तो अभी के लिए डेली चार्ट नेगेटिव दिखा रहा है। दूसरा हमारा जो यहाँ पे एमएसीडी है वो तो काफ़ी टाइम से बोल ही रहा है नेगेटिव है, लेकिन जिस हिसाब से आप अगर यहाँ पे देखो दो दिन के लास्ट के वॉल्यूम्स, उस हिसाब से वॉल्यूम के हिसाब से वो दिखा रहा है कि ये नेगेटिविटी और बढ़ रही है। तो यहाँ पे हमें और करेक्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब आरएसआई की बात करें तो आरएसआई अगर आप देखो तो आरएसआई अभी भी हमारी जो है वो यहाँ जो न्यूट्रल लाइन है 50 की वो छूने नहीं आई है। तो अभी के लिए हमें आरएसआई नीचे की ओर दिख रहे, एक बार वो हमारी न्यूट्रल लाइन है 50 की, वहाँ पे अगर छू जाए तो वहाँ से हमें दो तरफा मूव्स देखने को मिलेंगे जो हमारे लिए अच्छा होगा। तो overall daily chart negative, MACD negative, RSI अभी भी नेगेटिव, तो ओवरऑल नेगेटिव है। अब आ जाता है इसके वीकली चार्ट पे।
अब यहाँ पे होता है गेम चेंज, क्योंकि यहाँ पे है ट्विस्ट। ट्विस्ट क्या है वो बता देते हैं। सबसे पहले हम ये सिर्फ चार्ट देखेंगे और चार्ट में हम यहाँ पे दो चीज़ देखेंगे। सबसे पहले ये दो कैंडल देख लो, रेड कैंडल बने हैं, पिछले कैंडल का जो लो था तैंतालीस हज़ार सात सौ उसने ब्रेक नहीं किया है, तो और वही पकड़ के हम चलेंगे NXT WEEK. अगर वो ब्रेक हो रहा है किसी भी दिन उसके नीचे क्लोज आ रहा है तो समझ लेना वहाँ से एक बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। दूसरा, यहाँ पे वॉल्यूम्स अगर नीचे की ओर अगर आपको दिख रहा है देख सकते हो, वॉल्यूम्स पिछले वीक के हिसाब से सेलिंग प्रेशर कम हुआ है वीकली बेसिस पे, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब हो रहा है कि यहाँ से वापस एक NXT WEEK ग्रीन कैंडल बन सकता है, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ठीक है, अब आते हैं हम एम ए सी डी के वीकली चार्ट के। तो एम ए सी डी हमें यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है कि अभी भी ट्रेंड अप है लेकिन बाइंग नहीं आ रही है, तो इसका मतलब यही हुआ कि ऊपर की ओर प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, इसकी वजह से अब ऊपर जा नहीं रहा है। तो इसमें कोई दिक्कत देने वाली बात नहीं है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, आ, कुछ लोग एक्स्ट्रा सेल भी कर सकते हैं ये सोच के कि भाई अभी चल नहीं रहा है, दौड़ नहीं रहा है, तो हो सकता है, ये आम बात है। आरएसआई की बात करें कि आरएसआई यहाँ पे अगर आप देखो तो ऊपर से जो बड़ी है अभी तक ओवरबाउट जोन 70 के ऊपर नहीं गई है, अभी भी काफ़ी जगह है ऊपर जाने के लिए। तो आरएसआई अभी भी हेल्दी है, काफ़ी जगह है ऊपर जाने के लिए, तो हमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसको हटा देते हैं। ओवरऑल मैं बस इतना कहूँगा, जो मैंने लेवल्स दिए हैं उस पर चलना, तैंतालीस हज़ार सात सौ को पकड़ के बेचना, मतलब बैठना, सॉरी तैंतालीस हज़ार सात सौ को पकड़ के बैठिए। अगर वो अगर ब्रेक नहीं हो रहा है तो वापस से हमें एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक देखने को मिलेगा। अब आ जाते हैं स्टॉक्स पे। सबसे पहले हम पिछले वीक का ही जो कि काफ़ी वीक से हम रिव्यू ले रहे हैं IT sector का, जिनको नहीं पता, जो रेगुलर नहीं देखते, तो वापस HCLTECH का एक रिव्यू ले रहे हैं। रिव्यू में बस यही कहूँगा कि लाइन के हिसाब से मैंने पहले ही बोला था 1160 पे एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, आ, वही रेसिस्टेंस से वीकली बेसिस पे वो गिरा है। तो बस मैं यही कहूँगा अब जो सपोर्ट आएगा वो एक आ, सबसे पहला 1100 के करीब है, दूसरा मिलेगा 1080 पे। ये दोनों सपोर्ट है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो इसकी भी जो डिटेल है अभी आपको स्क्रीन पे देखी, और इसके बीच में आप चाहे तो अपने हिसाब से देख लेना, ट्रेड लेना। अब आ जाते हैं दूसरे रिव्यू पे, INFOSYS। INFOSYS में मैंने पहले ही बोला था पिछले वीक की 1290 के नीचे जाए तो बाइंग कर सकते हो। हमारा जो एसएल रहेगा वो 1240 का रहेगा, और अभी भी हमारा एसएल ब्रेक नहीं हुआ है, मतलब सीबीएसएल ब्रेक नहीं हुआ है, उसके नीचे क्लोज नहीं आया है। तो मैं अभी भी उस पर ही स्टिक करता हूँ, 1240 के नीचे जब तक क्लोज नहीं आएगा तब तक बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिलेगी। हाँ, अभी थोड़ा सा गिरावट दिख रही है क्योंकि पूरे टोटली आउटर IT sector में गिरावट दिख रही है।
और दूसरी चीज़ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप चाहो तो देख सकते हो एमएसीडी भी यहाँ पे यही इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे जो है सेलिंग प्रेशर कम होता जा रहा है। आपको शायद ये दिखे कि यहाँ पे दो रेड कैंडल बने हैं, लेकिन आपको ये भी देखना होगा डेली चार्ट में अगर आप वॉल्यूम्स देखते हो तो आपको दिखेगा कि पिछले वीक के हिसाब से इस वीक वॉल्यूम में गिरावट है, मतलब कि सेलिंग कम हुआ है। तो बस यही इंडिकेशंस होते हैं जो मार्केट को रिवर्स देते हैं, वहाँ से वापस एक बाउंस बैक देखने के लिए देते हैं। अभी के लिए बस इतना बोलूँगा, वीकली चार्ट मंदी का हुआ है, जब तक कि 1240 क्लोजिंग बेसिस पे उसके नीचे नहीं आ रहा है तब तक के लिए आप चाहो तो बाय कर सकते हो। अगर जैसे ही 1240 के नीचे क्लोज आ रहा है तो आप निकल लेना, क्योंकि उसके बाद एक सीधा सपोर्ट आएगा 1185 पे और उसके बाद तो फ्री फॉल होगा। अब सबसे पहले मैंने जो लिया है वो है HEROMOTOCO का। क्यों लिया है आ, इसको डेली चार्ट में आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि पॉजिटिव चार्ट है, अप ट्रेंड का चार्ट है, लेकिन यहाँ पे एक करेक्शन और स्ट्रॉन्ग करेक्शन देखने को मिला है और जिस हिसाब से देख सकते हो बार बार एक लेवल पे दोनों बार से रिवर्स हुआ है और जो लेवल है वो है 3025 के करीब। तो हम तीन तीन सॉरी तीन हज़ार तीस का सी बी एस एल रखेंगे, उसके ऊपर अगर गया तो निकल लेना, बाकी ये सेल के लिए देख रहे हैं, यहाँ पे आप सेल कर सकते हो। टारगेट हम यही रखेंगे, यहाँ पे गैप है, गैप भरने आ सकता है, तो टारगेट हमारा रहेगा अट्ठाईस सौ सत्ताईस सौ पचास के करीब, ठीक है। पहला अट्ठाईस सौ फिर सत्ताईस सौ पचास। तो इसकी भी साइड डिटेल अभी आपको स्क्रीन पे दिखेगी। उसके बाद गाइस जो स्टॉक लिया है वो है TATACHEMICAL। लेने की वजह गाइस मैं बस आपको वीकली चार्ट दिखाना चाहूँगा। वीकली चार्ट पे आपको दिखेगा कि यहाँ पे वो काफ़ी हफ्तों से एक पॉजिटिव ट्रेंड में चल रहा है और ट्रेंड के हिसाब से वो काफ़ी हद तक सही चल रहा है, लेकिन हर बार एक लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और वो लेवल है 1020 का, उसके करीब आते ही वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो जाती है। तो मैं बस इतना कहूँगा कि इसको आप बाय कर सकते हो। इसकी भी जो जानकारी अभी आपको स्क्रीन पे दिखेगी और जिस हिसाब से उसका ट्रेंड चल रहा है मुझे लग रहा है जल्दी रिवर्सल मिलेगा इसमें। तो गाइस यही थी आज की वीडियो। काफ़ी ज़्यादा स्टॉक्स मैंने देखे लेकिन उसमें मुझे फेवरेबल नहीं लगे काफ़ी स्टॉक्स, इसीलिए मैंने दूसरे स्टॉक्स नहीं दिए हैं आपको। लेकिन मैं बस इतना कहूँगा कि NEXT WEEK अब डिसाइडिंग वीक मुझे लग रहा है, क्योंकि ऑलमोस्ट जितने भी स्टॉक्स है उसमें से एटलीस्ट 50% स्टॉक ऐसे हैं जिनका डेली और डेली और वीकली चार्ट नेगेटिव हो चुका है और बाकी के 50% ऐसे हैं जिसमें सिर्फ करेक्शन दिखा है, नेगेटिव नहीं हुआ है। तो NEXT WEEK हमें डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा, आ, पूरा वीक में हमें पता चल जाएगा कि मार्केट क्या चाहता है, किस दिशा में जाना चाहता है और किस ओर जाएगा। तो I hope आपको जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो हेल्पफुल लगी होगी। इसमें से कुछ भी काम का लगा हो तो सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है। फिर मिलेंगे ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए आप सबको एक हैप्पी अर्निंग गाइस।